हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा एक के विषय गणित के सप्ताह चौदह की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है वस्तुओं की सहायता से जोड़। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, दोनों समूहों की वस्तुओं को गिनें, जोड़ें तथा दिए गए खाली स्थान में लिखें। तो बच्चों फर्स्ट है, बच्चों यहाँ पर ये कितने हैं? ये हैं वन, और दूसरे समूह में कितनी वस्तु हैं? थ्री। तो बच्चों थ्री और वन कितने होते हैं? फोर। तो यहाँ पर लिखेंगे फोर। अब बच्चों नेक्स्ट है, फर्स्ट समूह में कितनी वस्तु हैं? टू। सेकंड में कितनी है? थ्री। तो बच्चों टोटल कितनी वस्तुएं हो गई? फाइव। नेक्स्ट है बच्चों फर्स्ट समूह में तीन वस्तुएं हैं, दूसरे समूह में भी तीन हैं, तो तीन और तीन को प्लस करेंगे कितने हो गए? छः। तो यहाँ पर छः लिखेंगे। नेक्स्ट है बच्चों पहले समूह में कितनी वस्तुएं हैं? पाँच। दूसरे समूह में एक, तो यहाँ पर लिखेंगे। तो बच्चों पाँच और एक को प्लस करेंगे कितने हो गई सारी वस्तुएं? छः। तो यहाँ पर लिखेंगे छः। अब बच्चों नेक्स्ट है, पहले समूह में कितनी वस्तु हैं? छः, तो यहाँ छः लिखेंगे। दूसरे समूह में है दो, तो छः और दो, ये टोटल कितनी वस्तुएं हो गई? आठ। तो बच्चों यहाँ पर आठ लिखेंगे। नेक्स्ट है, पहले समूह में कितनी वस्तुएं हैं? तो बच्चों पहले में है फाइव, दूसरे में भी फाइव हैं, तो यहाँ पर भी फाइव लिखेंगे। तो बच्चों फाइव और फाइव कितने होते हैं? टेन। तो यहाँ पर लिखेंगे टेन। नेक्स्ट है, पहले समूह में कितनी वस्तुएं हैं? नाइन। दूसरे समूह में कितनी हैं? वन। तो बच्चों टोटल कितनी वस्तुएं हो गई? टेन। नेक्स्ट है, पहले समूह में कितनी वस्तुएं हैं? फोर। और दूसरे समूह में कितनी हैं? टू। तो बच्चों फोर और टू को प्लस करेंगे तो टोटल कितनी वस्तुएं हो गई? सिक्स। तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। अब है क्वेश्चन नंबर टू, वस्तुओं की कुल संख्या को प्राप्त करने के लिए रिक्त स्थान में वस्तु का चित्र बनाएं और उसके ठीक नीचे संख्या भी लिखें। तो बच्चों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें टू बॉल दी गई है, इट मीन्स यहाँ टू लिखा हुआ है, और यहाँ पर कितनी है? थ्री। तो बच्चों अब हमें यहाँ पर आंसर दिया गया है थ्री। यहाँ पर हमें टू में कितनी बॉल को प्लस करना है कि हमारे आंसर के बराबर हों। तो बच्चों यहाँ पर हम वन बॉल जो है प्लस करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर वन बॉल ड्रॉ भी करेंगे और यहाँ पर वन लिखेंगे। तो बच्चों इसका आंसर कितना है? थ्री। तो अब ये क्या है, दोनों बराबर हो गए। इसी तरीके से बाकी करेंगे बच्चों अब हम। नेक्स्ट है थ्री, यहाँ पर कितनी है बच्चों ये पत्तियाँ? यहाँ पर फाइव हैं। अब हमें और कितनी पत्तियों की ज़रूरत है कि इसके बराबर हो जाएं? तो बच्चों हमें दो पत्तियों की और ज़रूरत है। तो यहाँ पर दो पत्तियाँ बनाएंगे और यहाँ लिखेंगे दो, इट मीन्स टू। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर कितने फेस हैं? यहाँ पर है फाइव और यहाँ पर कितने हैं बच्चों? यहाँ पर है सेवन। हमें बच्चों इसके बराबर करने के लिए यहाँ पर कितने फेस की ज़रूरत है? टू की। तो बच्चों यहाँ पर टू फेस बनाएंगे, टू लिखेंगे यहाँ।
अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित को हल करें। बच्चों यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरीज हैं? Four, one two three four, और यहाँ पर कितनी है? Five, one two three four five. अब बच्चों सारी स्ट्रॉबेरीज कितनी होगी? अब हम इन्हें प्लस कर लेंगे, तो काउंट करेंगे one two three four five six seven eight nine, तो यहाँ पर लिखेंगे नाइन। बच्चों इसी तरीके से हमें बाकी के सवाल करने हैं। अब नेक्स्ट है, यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरी है? टू, यहाँ पर कितनी है? यहाँ भी टू है, टोटल कितनी हो गई? Four, one two three four, तो यहाँ फोर लिखेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है, यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरीज हैं? ये एट, और यहाँ पर कितनी है? वन। अब बच्चों सारी को प्लस कर लेंगे एक साथ, कितनी हो गई? One two three four five six seven eight nine, तो यहाँ पर नाइन लिखेंगे। नेक्स्ट है, यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरी है? टू, और यहाँ पर है वन, तो कितनी हो गई? वन टू थ्री, तो यहाँ थ्री लिखेंगे। नेक्स्ट है, यहाँ पर कितनी है बच्चों? वन, और यहाँ पर कितनी है? थ्री, तो सारी कितनी होगी मिलाकर? वन टू थ्री फोर, यहाँ पर फोर लिखेंगे। नेक्स्ट है, यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरीज है? सिक्स, और यहाँ पर कितनी है? थ्री, तो बच्चों one two three four five six seven eight nine, तो सारी कितनी हो गई ये? नाइन, तो यहाँ पर नाइन लिखेंगे। नेक्स्ट है बच्चों, यहाँ पर कितनी स्ट्रॉबेरीज है? यहाँ पर है four, one two three four, और यहाँ पर कितनी है? थ्री, सारी कितनी हो गई? One two three four five six seven, तो यहाँ पर लिखेंगे सेवन। अब बच्चों ऐसे ही अगला सवाल करना है, ये कितनी स्ट्रॉबेरीज है? फाइव, और ये कितनी है? थ्री, सारी मिलाएंगे तो कितनी हो गई? One two three four five six seven eight, यहाँ पर एट लिखेंगे। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित को हल करें। फाइव और वन कितने होते हैं? तो बच्चों आप इसे इस तरीके से भी कर सकते हैं, फाइव लाइन खींचेंगे, one two three four five, और बच्चों यहाँ पर है वन। अब सारी को इसी तरीके से प्लस कर लेंगे, one two three four five six, तो यहाँ पर लिखेंगे सिक्स। तो इसी तरीके से भी बच्चों आप इन्हें कर सकते हैं। नेक्स्ट है थ्री प्लस सेवन, सेवन और थ्री कितने होते हैं? टेन, यहाँ टेन लिखेंगे। नेक्स्ट है सिक्स, सिक्स में टू और प्लस कर लेंगे तो कितने हो जाएंगे? एट। नेक्स्ट है सेवन, सेवन में वन प्लस कर लेंगे तो कितने हो जाएंगे? एट, यहाँ पर लिखेंगे एट। नेक्स्ट है टू, टू में बच्चों हम थ्री प्लस करेंगे तो कितने हो जाएंगे? फाइव, यहाँ पर लिखेंगे फाइव। नेक्स्ट है जीवन कौशल, बेकार वस्तुओं का पुनः प्रयोग, पैसे बचाना। कुछ बेकार पड़ी वस्तुओं को नया रूप देकर कुछ उपयोगी वस्तुएं बनाई जा सकती हैं। किस वस्तु से आप कौन सी वस्तु बनाकर पैसे बचा सकते हैं, मिलान करें। तो बच्चों यहाँ पर हैं बेकार वस्तुएं और यहाँ पर हैं उपयोगी वस्तु, तो अब हमें इन्हें मिलान करना है। ढक्कन वाले खाली डिब्बे से क्या बना सकते हैं? गुल्लक, इसके साथ मैच करेंगे। चूड़ियों से क्या बना सकते हैं? वॉल हैंगिंग। बची ऊन से ऊन की पेंटिंग बना सकते हैं। सूती कपड़ों से पोछा या फिर झाड़न बना सकते हैं। प्लास्टिक की खाली बोतल से फूलदान या फिर पेन स्टैंड बना सकते हैं।
संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। कड़ी मेहनत झुर्रियों को दिमाग और आत्मा से दूर रखती है। खाना पीना है, लाल रंग की सब्जी व फल जैसे कि सेब, टमाटर, स्ट्रॉबेरी, बेर इत्यादि को खाने में शामिल करना। गतिविधि है दिल्ली के स्मारक स्थलों के चित्र इकट्ठे करना। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर स्मारक स्थल दिए गए हैं, लाल किला, ये है बच्चों जामा मस्जिद, ये है जंतर मंतर और ये है कुतुब मीनार। तो बच्चों आप इसी तरीके से जो भी अन्य स्मारक स्थल हैं उनके चित्र भी इकट्ठे कर कर यहाँ पर पेस्ट करेंगे। नेक्स्ट है खेल, हम सबसे कौन लंबा कूदे, इस खेल को खेलेंगे। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, इट मीन्स नहाएं। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.